नमस्कार आप देख रहें Z News मैं आपके साथ शोबना याद हूँ 22 जनवरी वो तारीक जिस दिन राम लला मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा होनी है तमाम जो साधू संथ हैं इस दिन का इंतजार कर रहे हैं कुछ जीवित हैं और कुछ इस इच्छा को ले करी स्वर्ग सिधा लेकिन आज ये एक बड़ा दिन होगा 22 जनवरी का जिस दिन राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा होगी और आज इस मौके पर मेरे साथ बहुत ही खास महमान मौजूद है किसी तारूफ के मोहताज नहीं है बागेश्वर धाम से धीरेंद्र शास्त्री जी बहुत-बहुत स् जी न्यूस के इस कारिक्रम में बधाई आपको आप हमेशा राम मंदिर की बात करते रहे हैं सनातन की बात करते रहे हैं और वो तारी खा गई जैसिया राम संपून दस्कों को भी स्री शीता राम और आपको भी बहुत भाध धन्यवाद और बधाई तो समस्त राम भक्तों को जो और उन लोगों को जिन्होंने इस राम मंदिर के कारी के लिए अपना जीवन बल्दान कर दिया बिल्कुल और ये बड़ी बात आपने कहीं क्योंकि जैसा मैंने जिक्र किया कि कुछ लोग जीवित हैं और कुछ अभागे जो इस इच्छा को लिए हुए ऊपर चले गए लेकिन आपको आमंतरन तो मिल गया होगा आप जा भी रहे होंगे तो कितने उत्साहित हैं आप और आ कौन ऐसा होगा जो इस द्रश्र को अपनी नंगी आँखों से ना देखना चाहे हम इतने उत्साहित हैं बहन कि हम अपनी उत्साहित की बात कह नहीं सकते मन खूब गदगद है अतिव प्रशन है इतनी प्रशनता कि बाणी ब्यक्त नहीं कर शकती है और निश्यत रूप से इस भारत में ब्यदेसों में रहने वाले जितने शनतनी हैं वह उस दिन दीपा बली मनाएंगे चाहे ब हुँ भारत में रहते हो या ब्यदेशों पहली बार ऐसा हो रहा है सनकत्र ये हिंदू की यह सबसे वड़ी जीत है और पहली बार पूरे विश्यों की मीडिया इसको करेगी यही हिंदू राश्ट की जीत है आप राम की बात करते हैं आप सनातन की बात करते हैं धिरेंद्र शास्त्री बाबा बागेश उर्वाले क्या है आपके राम कैसी हैं की तस्वीर। पुर्शोत्तम है हमारे राम जाती वात से उपर हमारे राम शंपून विश्व की एकता पर भरोशा करते हैं हमारे राम अधर्म के खिलाप बान प्रतंचा पर चड़ाने में बिल्कुल भी सकुचाते नहीं हमारे राम अधर्म करने बालों को ठिकाने लगाने में बिल्कुल भी नहीं सक्षा जाते हैं हमारे राम नर हो करके भी बानरों का मान बढ़ाते हैं हमारे राम जूट बेर सवरी के खाते हैं हमारे राम केवट की जो दुनियांको पार करते हैं वो खुद केवट की नाओ पर चड़कर के गंगा पार होते हैं यह हमारे प्रभुशी राम कि मर्यादा है यह भारत का अस्तत्त है यह भारत की मौलेक्य खेकल कर जांगता का विचार है मान्वों की अच़ारحمता है रहा प्रभुशी राम है किसी को भी मानो जीवन सीखना है प्रभुशी राम की मर्यादा से सीखना चाहिए यही भारत को विश्व गुरू बनाता है तो हिंदू राष्ट्र की बात आप करते हैं क्या ये भी राम राम की पक्षदर है और राम की यात्रा का एक परिया है हिंदु राष्ट का मतलब ना तो किसी एक मजभ की एकता ना किसी एक मजभ के खिलाब विद्वेस ना किसी एक मजभ को टार्गिट पनाना हिंदु राष्ट का मतलब है जाती वाद दूर हो जातियां हो जाती बाद न प्रभु शिराम ने करके दिखाया स्वयम छट्री है लिकर सभरी के घर जूठी वेर खान visit यह हमारे प्रभुन करने करने हमारे थे इंदु राष्ठ की कल्पना में सिर्फ इतना तरह है कि आप राम की आत्रा पर पथ्थर आप राम के होने का सब उतनी मांगेंगे, आप राम कालपनेक हैं, ये बोलने की आपको किसी ने छूट नहीं दे रखी, क्यों? वो हमारी आस्था का कैंदर है, आप राम के उपासक नहीं है, तो आप राम के विरोधी भी बनने के अधिकारी नहीं है, आप उनका सम्मान नही तो ये हिंदू राष्ट्र की कल्पना में दूसरे धर्मों के लिए क्या जगे होगी धिरिंद्र शास्त्री जी कि अगर मैं बात करूँ बस प्यार से रहें ये है मेरे राम की परिवाशा, मेरे राम की देश की परिवाशा, राम चर्त मानस के हिसाब से जीना होगा, आपको आदर्श के हिसाब से, मानवों के हित के हिसाब से जीना पड़ेगा, आपको अमानवी एकृत से बचना पड़ेगा, आपको पालगर के संतों की नर्दई हत् यह हिंदू राष्ट की कल्पना है और अगर बुरई कल्पना है और गलत कल्पना है यह गलत संखल्प है तो कोई हिंदू साथ ना दे और सही संखल्प है तो जैसे आज राम मंदिर की आत्रा में सब की आखें डबडबाई ऐसे हिंदू राष्ट के लिए और आंगे बढ़े तो क्या ये मानने कि राममंदिर बन जाने से हिंदुत का सनातन का मिशन पूरा हो जाएगा या कुछ बाकि रह जाएगा? अभी तो ज्ञानवापी बाकि है, मतुरा बाकि है तो मतलब विवाद कभी खत्म नहीं होगा? बिवाद नहीं, ये तो संबाद का विशय है पर दूसरे धर्म के लोगों के लिए तो ये उनकी आस्था का विशय है अब भई उलू को तो दिन बेकार लगता है तो उसे हम किसी की आँखों का चस्मा नहीं बदल सकते ये उनकी टेंसन है हम उनकी आस्थाम ने उनके भगवान को तो बुरा कहा नी उनके भगवान के कपड़े ओता रहे नी हमने उनके भगवान को कभी जो है सबूत मांगा नी उनके भगवान के खिलाब बोले नी उनके भगवान की उपर हनमान जी बैठाए नी हमने तो आपको जबाब दे रहे हमारे राम मंदिर के जन्म भूमी पर जहां प्रभुशी राम कई हजार वर्षों से रिगवेद सबसे प्राचीन वेद है उस रिगवेद के प्रमार पूज जवित गुरु तुलसी पीठादी सो गुर्दे भगवान ने सुप्रीम कोट में आपका कुश्चन भी लीगली नहीं है सुप्रीम कोट में कहा कि वहां राम जी थे यह सुप्रीम कोट में कहा है इसका मतलब इन्होंने अधिपत्त जमाया इसका मतलब इन्होंने कब जा किया इससे यह सिद्ध हो गया कि यह एसी जगहों पर कब जा किये अब जहां जहां क लेकिन शास्त्री जेगर इतिहास को कुरे देंगे तो बहुत सारे घाओं है बहुत सारे घाओ भरेंगे इसलिए तो हम जन्म नहीं हमने लिया है वह हिंदू हुए इसलिए तो मतलब राम मंदिर पर लड़ाई खत्म नहीं हुई अभी बिबाद थोड़ी है संबाद का विश लिया अए पर बास्ति-वि रुप से अवेयद कभजा किया गया उसके लिए भारत में नयाए-प्रणाली है उसके लिए भारत में एक विवस्था है शंबीदान है यहां पर जो ए जज हैँ मजस्टेड है वह नयाए करेंगे हम सब अपनी आस्था के सबूत रखेंगे लेकिन जब राम मंदिर का फैसला आया तो देश के मुसल्मानों ने दिल से स्वागत किया तो क्या आप उनकी भावनाओं का ख्याल आगे नहीं रखा जाना चाहिए या इस विवाद को बनाते हैं हमने मक्हा मद्धिना पर कभी उगली नहीं उठाई अजमेर पर हमें अजमेर के ऊपर तो कभी नहीं गया हम तो हम भावनाओं का ख्याल कितना रख रहे हैं यह तो देखो कितने सेंसी लें लेकिन क्रिया पर प्रितिकरिया भी है वह ऐसी कह रहे है कि बाबरी मस्जिद को जहर उनका जान नहीं रहा है, तो ऐसे लोगों को हनमान जी ठीक करेंगे, हमें भरूश है, लेकिन क्रिया के प्रिदिकरिया दोनुपक्षों की तरह से, पर्णविस सहा में वो भी कह रहे हैं, कि कार सेवा में हिसा लिया था, बेवसे में अयोध्या में ही था, तो क्या, क्या हम अपने काम में कार सेवा कर रहे हैं, लेकिन क्या अगर हमारी कार सेवा से किसी दूसरे धर्म के लोगों आहत होते हैं, तो क्या उस कार सेवा को हमें सही मानना चाहिए? हमारा सनातन के कहता है हिंसा परमो धर्मा लेकिन हिंसा धर्मो तथई वचा जब इंसान ही नहीं बचेगा इंसानियत खतम हो झाई धर्म की रक्षा कौण करेगा तो हमने सिर्फ लोगों को ये कहा है कि हमें विवाद नहीं चाहिए, संबाद चाहिए पर आप हमारी आस्था को मिटाने का फृत्र नहीं करेंगे हम आपकी आस्था के साथ खिलवाद नहीं करेंगे पर आप हमारी आस्ता के साथ खिलवारनी करेंगे, ये भी आपको अधिकार नहीं है, लेकिन हमें कहीं कोई लकीर, क्या आप शास्त्री जी सोसते हैं कि हमें कहीं कोई लकीर कि अब बस यहां तक हमें रुकना होगा, प्रक संसार नहीं रुक रहा, तो ये लकीर से कैसे रुक बात है, लेकिन कुछ अपने ही धर्म के नीता भी है, जिनकी तरह से टिपनी आ रही है, आपने भी शबरी के बेर कर दिक्र किया, कहा जा रहा है कि मासाहरी थे राम, मेरा सवाल ये है कि हर हिंदू की, लेकिन हर एक के अपने प्रबु राम की अलग छवी है, वो अपने हिसाब से उसको आजादी बाता है, लेकिन कुछ लोग कह रहे है कि कि हर्दूशन सुभाहू मारीच ये तुरेता युग में ये होते थे जो विगन डालते थे शुब कामों में और आप ये विपक्ष के नेता है शुद्ध्य। क्या तो ये आपको तुल्ना किया रही है, हम टिपड़ी नहीं करते हैं। ये तुलना आपको सही लग रही है। नेताओं पर हम टिपड़ी नहीं करते हैं। किसी भी नेता को हम किसी तरह जुपनी रखते हैं। एक बड़ा सवाल दिग विजा सिंग जी ने उठाया कि भी रामलला विराजमान जो की कोर्ट में रामलल विराजमान वहां पहुँच रहे हैं और अपना केस लड़ रहे हैं। अब वो रामलला विराजमान की मूर्ती जो है वो बदल के दूसरी मूर्ती रखी जा रही है। तो इसको बाबा कैसे लेते हैं। किसी राज नेता की पद्क्रिया पर हम नें। नेता को आप छोड़ अब लेकिन रामलला विराजमान जो जिस के दर्शन मैंने किये हैं आपने किये हैं। बड़े विग्रह का दर्शन सब को लोग दूर से कर पाएं। ज्यादा समुदायाना है। सालिक ग्राम की सिलाएं पहुंची हैं। तो एक शर्व संवती से सादू संतों के द्वारा श जादा मार नहीं कर रहे तो बड़े वाले राम जी रहेंगे तो सदियों तक कोई आख उठा की नहीं देखेगा नहीं तो मतलब आप यह एक नया नया तरीका है और एक नया भाव है समझने का कि जो चोटे लला थे वो ज़्यादा लोग उन पर छोटे बच्य थे ना सरकार ललाई थे ना उनको बहुत ज़ादा लोग मैं सरकार का विग्र है बहुत बड़ा हो हनुमान की आदेश लिया जाएगा, उनकी इजाज़त ली जाएगी और फिर राम मंदिर, राम लला के दर्शन होंगे, तो आप इंतजार कर रहे हैं। बिलकुल, यह सास्त्रुक्त पद्धती है, शास्त्रिय परंपरा है, वहां राम राजा की रूप में है, लेकिन जो विग्रह का पूजन होना है, वो राम लला की रूप में है। की दूर से सरकार के दर्शन कर सकें। और हमने अपना भाव आपको बता दी। तो आप पहली बार मंदिर, राम मंदिर जाएं। हमारे हिर्दय को बहुत वहां पीड़ा पहुची थी, चार-पाच बार अध्या गए, दर्शन हमने सिर्फ जीवन में एक बार किया, राम लला की। और जब बहुत पीड़ा हुई, मन बहुत कसोटा, बहुत गुसा आई, हम अपने आपाखो बैठ रहते, कंट्रॉल नहीं कर पा रहते, शिक्योर्टी बहुत थी वहां पर, मन तो कर रहा था कि अभी कुछ कर डालें। इसके बाद फिर मन को बहुत पीड़ा पहुंची, आपको क्यों पहुंची पीड़ा, मतलब पीड़ा पहुंची मैं समझ रही हूँ, पर क्यों, सायद ही कोई ऐसा राम भक्त होगा, जिसको पीड़ा देख करके ना होती हो, आप तब गए थे जब मस्जिद थी वहां पर, या जब मंदिर बनना शुरू है अच्छा, अब आप समझ जाओ, हम पवित्र मुशे नाम नहीं लेते हैं पर थी वह, तो अब आप खोश हैं, बहुत जादा, वो मुझे दिख रहा है, आपके चेहरे पर मुझे दिखाई दे रहा है, लेकिन तमाम ये भी कहा, बहुत सारे विबाद भी हैं, हलाकि मैं आज बड़ा शुब दिन आप आने वाला है, और इंतजार की घडियां खत्म होने वाली है, भारत की दीपावली है, बाइस जनवरी भारत की दीपावली है, और उस दिन हिंदूओं को दीपावली मनानी चाहिए, गर-गर दीप जलाना चाहिए अच्छा कुछ लोग ऐसा हो रहा है कि प्रधान मंतरी मोधी का विरोध करते करते बीजेपी का विरोध करते करते राम का विरोध शुरू हो गया है, जिसको भी सुनिये वो कुछ ना कुछ कमी निकाल दे रहा है, जैसे मासाहर की बाती आ गई, मूर्ती के रूप की बात आ पत्थर दिखाई देगा जिसकी मती सुमत ही है उसे पत्थर में पत्थर में परमातमा दिखाई देता हैं उनका वीचारों का अधुनेاس, कष़मा भयंकर खोट OL Hee कि अगर कोई कमी हो तो वहाँ पर गोला मार्क कर दो इतने गोला से मार्क लोगों को ने कर दिया कि पेंटिंग खतम हो गई, दुबारा उसने फिर पेंटिंग बनाई, उसने लिख करके टांगा कि अगर कहीं कमी हो तो कृप्या सुधार दें, एक भी गोला नहीं लगा, बस यही दुनिया का सिध्धानत है, तो यह रामण के खांदान के लोग इस सिध्धानत पर गोला मारक पर जी रहे हैं, तो इनको तो जीवन भर यह कमियां मिलती रहनी है, और बिचारों को मिलनी भी चाहिए, उनका यही जॉब है, और आप लोग टीवी वाले भी कैसे उठाएंगे, उनकी बात कैसे करेंगे, तब ही करेंगे, जब वो कुछ उल्टा बोलेंगे, तो वो लिए जाता है, लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना है, और ऐसा नहीं है, कि अपने हिंदू कि सनातन थोपने की बात की जा रहे है, सनातन को जबरदस्ती थोपा जा रहा है, क्या आपको ऐसा लगता है? सनातन का मतलब तो समझें, सनातन का मतलब जो आदी से है, जिसका कोई अंत नहीं है, और ये थोपने का विसे नहीं है, धार्यते धर्मा, धर्म को धारन किया जाता है, धर्म को सिद्धान्तों में उतारा जाता है, धर्म का चित्र नहीं है, चरित्र है, चरित्र में उतार कर अपने चरत्र को निर्मल किया जाता है, अपने चरत्र की पवित्रता, अपने जीवन के सिधहान्त, धर्म की मर्यादा, धर्म की नियमा का प्रोटोकॉल का पालन करना, और वो भी बैक साइड, इनसाइड, आउट साइड, दॉनों, पबलिकली भी और ब्यक्ती गत्वी, अके हम कभी उंगली उठा रहे हों सनातानी कभी उंगली नहीं उनका भी जुलूस निकलता है हमने तो नहीं पत्थर मारी उनके भी भारता यात्राइं होती है हमारे भारत के मंदरों के पैसों से होती है हमने तो कभी उंगली नहीं उठाई हमने तो कभी सरकार से यह तक नहीं किसी को बुरा लगता तो वो उसकी मजबूरी उसे पेट दर्द की को लिखानी चाहिए हमारी उंसा कोई बिरोध नहीं है और हम अपने हिंदूओं को भी प्रात्ना करेंगे आप प्रभूशी राम हां राजनीती का बिरोध करो आप राम राजनेता का करो पर राम राज्य का लेकिन आरोप तो आपके उपर भी लगता है कि कहा जाता है कि आप तो बीजेपी के धरम को आगे बढ़ा रहे हैं पहरे बड़ी मुर्खता वाली बात हम सब की कताएं करते हमारे पास सबनेता आती हम सबनेताओं के गुरू है हमारे पास सब लोग बैठते मारग दरशन ल सकता है ये भी कहा जा सकता है देखो दुनिया में मीडिया वालों को भी तो बोलते हैं गोदी मीडिया पैसे लेकर देखा रहे हैं कितने नहीं उठाते हैं उंगली है उठाना सरल है बहुत उठाना सरल है जेलना बहुत कठिन है कोई बड़े दिल वाला ही जेल पाता है तो हम अपने सनातन की बात नहीँ छोड़ेगी, हम पृतते इधु को जगाने के हम लुकह राम राज्य की स्थाप लुकार किया है। हिंदू को जगाने का मतलब है किसी बहन बेटी के साथ बेविचार हो रहा हो तो पुरुजोर बिरोध करें हिंदू को जगाने का मतलब है अपने सनातन के लिए वो कट्टन है हिंदू को जगाने का मतलब है अहिंसा पर भरोशा करें हिंसा पर नहीं हिंदू को जगाने का मतल को लाइक करने की वजाए हिंदू को जगाने का मतलब है हमारे साथ अगर कोई वरवरता कर रहा हम सबसे हिंदू अगर वह गलत कर रहा कोई दूसरे मजहब का या दूसरी व्यक्ति या दूसरे समधाय का हम उसको पुर्जोड तरीके से अपने पक्षमाले को सपोर्ट देखर लेकिन शास्त्री जी अगर इस तरह हम हिंदू इस तरह से तलवार उठा ले या शस्त्र उठा ले भाला नहीं कहा हम अगर कोई हमारे साथ बरबरता कर रहा है और हम उसका जवाब दे रहे तो कानून का राज कतम हो जाएगा कानून तक हमारी आबाज पहुंचे एक ता इसके लिए हम कह रहे हैं अच्छा कानून तक हमारी आबाज पहुंचे हमारी बात कल तक कोई नहीं सुनदा आज चार लोग हमारे साथ खड़े हो जाए यही बात हमारी आपको भी सुननी पड़ेगी यही बात हमारी आपको भी तुम्हारा कानू, क्यों नहीं सुना, क्यों खुले यां धलाक रहा, धार रहा, राम को कालपने कहा, ये राम के उपर ना जाने कितनी उंगलियां उठाई, राम मंदिर को ना जाने क्या क्या कहा, कहा गया कानू, तो किसकी कमी है ये, अपनी, और आपकी और हमारी, कैसे, ये आपने मुझे बहुत अच्छी बाते बताईं तो अब मैं भी आपको कुछ बताना चाहती हूँ और मैं जोती राव फूले का जिकर करना चाहती हूँ, अभी एक RJD के नेता ने एक लाइन लिखी थी, एक कोटेशन लिखी थी, पर वो मैं कोटेशन आपको पढ़के सुनाना चाती हो, एक्टिविस्ट रहे हैं, आप जानते ही हैं कि सावित्री भाई फूले को भी आप जानते ही होंगे, उन्होंने कहा कि मंदिर की जब घंटी बचती है, तो हमें संदेश देती है, हम धर्म और अंदिविश्वास की ओर बढ़ रहे हैं, वहीं जब स्कूल की घंटी मंदिर की घंटी बजना अंदिविश्वास नहीं है, बाप को बाप कहना भी अंदिविश्वास नहीं है, अगर मंदिर की घंटी बजाना, परमात्मा को परणाम करना, अंदिविश्वास की ओर बढ़ना है, तो बाप को बाप कहना भी अंदिविश्वास है, मा को मा कहना विद्याले की भी जरूरत है विद्या की भी जरूरत है विद्यावान हनमान जी की भी जरूरत है और राम की आदर्श की भी जरूरत है और राम की पूजा की भी आवशकता है लेकिन बाबा पे तो ये आरोप लगता है शास्री जी पे ये आरोप लगता है कि आप तो सनातन क कि बात करते हैं हिंदू राष्ट की बात करते हैं हम जो जाणफू के वह मंतिश कित्सा से ठीक करने वाले बागेश और धाम के पिथा दिशुर होने के नाते कैंसल हॉस्पीटल निर्मार का संकल्प लेते हैं आरियोवेदिक औस धाले खोलते हैं मंदि विश्वासी नहीं है पड़े लिखे हैं धर्म के साथ साथ बाप को बाप कहकर राम को परम पिता मान कर मंदिर की घंटी बजाने को भी ग्यान और वो भी एक चिकितसा है धनी चिकितसा उसको लेने मंदिर जाते हैं राम हमारी आदर्श हैं उनके चरित्र को मुर्ती में देखकर अपने जीवन को निर्मल करने के लिए मंदिर जाते हैं और विद्याले पढ़ने भी जाते हैं ऐसा कहना मुर्खता पूर बाते हैं समझने का सिध्धान्त होना चाहिए ठीक है दिवाल दीपावली का उत्सव मनता है और आयोध्या में अब जो दीप उत्सव होता है वो दुनिया में जाना जाता है इसका एक जबाब दे दे बिलकुल दीजे ना अब हमको संतुष्टी नहीं हो रही खुद को अब दीजे न मैं सुनने आई हूँ मुझे अच्छा लग रहा है बोलिए अगर मंदिर की केवल घंटी वजाना अंद विश्वास को बढ़ावा देना है सडकों पर नवाज भी अंद विश्वास होगा रवीवार को चल्च में जाना भी अंद विश्वास होगा पराथना करना भी अंद विश्वास होगा पर तो इस दुनिया में सम्मूरक लोग हैं और कहीं न कहीं आप भी होगी पर इन मूरकों के लिए जिस आदमी ने लिखा है उससे कुश्चन करके उत्तर हमें दिरूब बताना अब मज़ा आ रहा है प्रशन करें मज़ा आ रहा है नो तो चलिए मैं यही चाहती हूँ मैं यही चाहती हूँ मुझसे तो सोशल मीडिया पर बहुत लोग सवाल पूछते है यह आप प्रशन लिया करो बहनों आया करो हमारा दर खुला है खुला ही रहेगा जब तक हम जियेंगे तब तक जबाब देंगे कोई भी हो हाँ जो हमारे पास है पर अगर ऐसा उन्होंने कहा कि मंदिर की घंटी बजना अंदिविश्वास की और बढ़ना और विद्ध्यालाई में की घंटी बजना है उसके लिए तो वरजी लगेगी पूछना चाहिए लेकिन फिर तो चर्च में जाने वाला वह इसा को मानने वाला वह अंदिविश्वास ही है रोडों पर नवाज पढ़ने वाला शुक्रवार खो वह भी अंदिविश्वास है और पांच-पांच नवाज पढ़ने वाला रोजा रखने वाला भी अंदिविश्वास है इन सब को भारत में नहीं पूरे विश्व में बंद करके बताओ, तब तुम्हारा कोड मारा अच्छा मोदी जी से कभी मुलाकात हुई है आपकी, अभी नहीं हो सकता है, आपको सौभागे मिले मंदिर के उसमें प्रदान मंत्री पीट के परती हमारा आदर्श है, अब मैं च मैं चाहती हूँ कि आप श्री राम के लिए, मर्यादा पुर्शुरत्म राम के लिए कुछ गा के मुझे सुना दें और मेरे दर्शकों के लिए, ऐसा कुछ हमारा गायन तो ठीक ठाक नहीं है, जैसा भी कुछ भजनी आप गुन-गुनार देखिए, मोदी जी भी रोज पूटी सेवा बन जाती है, उसी सेवा को हम करते रहते हैं, अभी तो एक बहुत ज़्यादा भाव सबका चल रहा है, वो भाव हम गुन-गुन-गुनावी, को कि कल भी गा करके आएं, फिर से हम गा रहे हैं गाएंगे नुटी से लिए जोपड़ी के भाग आज खुले जाएंगे, राम आएंगे, राम आएंगे तो आंगे न साजाओंगी, दीप जला के दिवाली में मनाओंगी, मेरी जिन्दगी के, हो मेरी जिन्दगी के दुख सारे मिटे जाएंगे, राम आएंगे, मेरी जोपड़ी के भाग आज खुले जाएंगे, राम आएंगे ये 22 जन्वरी के इंद्रियार, बहुत कुब, बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करकर, और आगे भी मौका मिलेगा, आगे भी बात करेंगे, और बहुत बहुत धन्यवाद आपका, तो जी न्यूस पर आपने सुना, बागेश्वर का आप देखते रहे, जी न्यूस